कांग्रेस पार्टी को एक्तिदार सोबना मुल्क के लिए नुक्सान दे वजीर आजम मोधी का इद्धिया हिंदुस्तान पहले के नारे के तहट इंडिया हकूमत सरगर चौकिदार के तौपा मुल्क के अवाम के खिद्मत करने वजीर आजम का अजम मुल्क के इमलाक की हिफादत हकूमत का फर्ज नरिनमोधी का तासूर कांग्रिस उमिद्वार करीम नगर से पूनम प्रभाकर पिता पली से एच जंद शेकर के पच्चे नामजद्गी दाखिल निजाम बास से दो आज़ाद उमिद्वारों के पच्चे नामजद्गी दाखिल कांग्रिसी खायट डी के अरुना की अमिश्या से मुलाकात बी जे पी में शमूलियत मरकज में फिर एक मरतबा मोधी हकूमत का दावा और पंजाम नाशनल बेंक के खर्ज़दार मुम्तास ताजी निरू मोधी गिरफतार लंदन पॉलिस की जानिब से फर्स्ट मिनिस्टर पोर्ट में निरू मोधी की हाजरी जमानत ना मौनजूर आदाब उद्धो ख़बनमे में आपका खेर मगदम है अब खबरे तफसील से वज़दम नाइदमूदी ने कांग्रिस की शाहिज सियासत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहाए कि ये मुल्क के लिए तबाकुन है उन्होंने कहाए कि 2014 में एक रुज़जान पैदा हुआ था क्यूंकि उस वक्त हिंदोस्तान की तारिख में पहली मरतबा एक गेर खांदानी तानेशाई हुकूमत खाइम हुई जिसको अवाम की मुकमल ताइद हासिल हुई उन्होंने कहाए कि इनकी हुकमत खांदान पहले के बजाए हिंदोस्तान पहले के तहट काम कर रही है नैंदमोदी ने कहाए कि गुष्टा पांच बरस के दौरान हिंदोस्तान की मैश शेयर माजबूत हुई जिस पर दुनिया की नजरे जमी हुई है नेन्दमोदी ने मुल्क में अमर्जंसी नाफिस करने से मुतालिख कांगरिस के फैसलों को तन्खीद का निशाना बनाते हुए का है कि जब 25 जून 1975 को सूरज गुरूब हो रहा था उस वक्त मुल्क में जमूरी इगदार खत्म हो गई थी सद्ध कांगरिस राहल गांदी ने नेन्दमोदी के खताब पहले अपने रद्ध अमल का इज़ार करते हुए कहा है कि वजिर आजम का दफ़ता एक तश्यरी दफ़तार हो गया है उन्हें ने कहा है कि कांगरिस तहजी भी बटवारे पर यखीन नहीं रखती कांगरिस खायत कपिल सबिल ने भी वजिर आजम के दावे की तरदीद की वजिर आजम नेन्दमोदी ने आज होली के रंगों से मज़ीन तक्रीर करते हुए आडियो के जरिये 25 लाग चौकेदारों से खताब किया इस मौके पर पार्टी के राजसबा मेंबर अनिस बालुई ने कहाए कि ये एक मैं भी चौकेदार के तहित इख़दामाद का एक सिलसला है वज़राजम ने इस मौके पर मकतलिक मुवामाद पर अवाम से मलाखाथ की जुन्होंने मुलक के 500 मुवामाद से भी चौकेदार महीम की ताईद करनी का अजमी किया है जो इस मा की 31 तारिख को मनाकिद होगा वजिराजम ने अवाम पर जोड़ दिया है कि वह कहते हुए हल्फ लेके मैं भी चौकिदार हूँ और मैं तमाम समाजी बुरायों का खात्मा करूंगा नेंदमोदी ने अपने टूइट में कहा है कि हम खौम के खिदमत करेंगे और ये एक को करप्शन और समाजी बुरायों के खिलाव लड़ना है और एक चौकिदार बतौरे मुल्क की तरखी के लिए सख्त महिनत करना है वजिराजर में खुद को खौमी चौकिदार से हैसियत से वो इस महा की 31 तारीख को एक मुहिम मनखिद करेंगे और किसी को बद उन्वानियों की इजाज़त नहीं देंगे रियासिती गौना एसल नर्सिमन ने हाइटेक सिटी तक तौसी की जाने वाले मेट्रो रेल को आज घंडी दिखा का रवाना किया इस रास्ते पर मेट्रो टेंड की शदीद मतालबा था क्योंकि मसाफरीन और खास दोर पर मुलाजमीन हाइटेक सिटी जाते है पेशे एक रिपोर्ट लाए जा रहा है अब जब के मेट्रो टेंड की सहलते फराम हो जाएंगी तो मसाफरीन और मुलाजमीन के लिए खास वालते फराम होंगी गौनर ने आज सुबह नौ बच कर पंदरा मिनट पर अमीर पेट ता हाई टेक सिट्री मेट्रो रेल के तीसरे मरहले का इफ्तिता अंजाम दिया जिसका अर्स दरास से इंतिजार था अमीर पेट मेट्रो इस्टेशन पर एक इफ्तिताई तकरीब मुनाखिद हुई इस ट्रेन के 10 किलो मेट्र की पट्री पर 9 इस्टेशन होंगी जिन में अमीर पेट भी शामिल है सरकारी अधिदारों ने बताए कि इस पट्री पर ट्रेनों की बाखाएदा रवानगी का आगा शाम चार बज़े से होगा वजिराज़म नेंदमोदी ने मियापूर और नागोल के दर्मिया सबसे पहले मेट्रो ट्रेन का इफ्तिता अंजाम दिया था वाज़ रहे कि इस 10 किलो मेटर रास्ते के बाशमूर मेट्रो डेल जूमला 56 किलो मेटर का इहाता करेगी पहले मरहले में मियापूर से इल्बी नगर 31 किलो मेटर का काम मकमल हुआ था और दूसरे मरहले में JBS से फलकनुमा 15 किलोमिटर पर मेट्रो ट्रेन चलाई जा रही थी अब MGBS से फलकनुमा तक मेट्रो ट्रेन का चलाया जाना बाखी है इसके अलावा तीसरे मरहले में नागोल से हाई टेक सिटी 27 किलोमिटर ट्रेन चलाई जा रही है अमिर पिर्ट से हाई टेक सिटी मेट्रो ट्रेन का भी आगाज हो चुका है हाई टेक सिटी के लिए अवाम का शदीद मतालिबा था इसलिए मेट्रो ट्रेन के हुकाम ने मसाफरीन के हुजूम की वज़े से ये काम मुकमल कर दिया है बीरो रिपोर्ट दूर देशन नियूज जस्टिस अजे कुमार को जूडिशल मिंबर्स मुखरार किया गया है इसके अलावा नान जूडिशल मिंबर्स में साबख खातूं शास्तर सीमा बाई अटजना अटजना रामसंदरम माराश्टक के साबख चीफ सेक्रेटर दिनिश कुमार जैन साबख I.R.S. आफिसर महंदर सिंग और साबख I.S. अंदरजीज प्रसाद गौतम होंगे जस्टिस पिना की चंदरगोश में 2017 में सुप्रिम कोर्ट के जजज की हैसिय से वजीफे पर सुखदोश हुए थे और वो 31 जून 2017 से खौमी हुखुक कर्मिशन के मिंबर है लोगसाबा इंतिखाबात के लिए नामजद्गिया दाखिल करने के तीसरे दिन दो कांग्रिसी उमिद्वारों ने अपना पच्चाए नामजद्गी दाखिल किया और व्यद्गर कर्मिशन के थे लिए अपने नामजद्गी के काख़ा थवाले किया पे दापली पालेमेन हलके से कांग्रिस उमिद्वार इंचेंद्गी दाखिल कि इसके अलवा निजामबाद में दो आजाद उमीदवारों ने भी अपना परचाए नामजदगी दाखिल की मरकजी हुकूमत में शामिल होने के लिए बड़ी तेदाद में किसानों ने भी इत्खाबाद में हिस्सा लेने का फैसला किया है कंबम पार्लिमेनी हलके से तीन आजाद उमीदवारों ने अपना परचाए नामजदगी दाखिल किया इलक्शन कमिशनर ने लोकसवा इंतिखाबाद से खबल मुक्तलिफ सियासी जमातों के साथ एक इजलास मनाखिब किया इस इजलास में इलक्टरानिक वोटिंग मशीन वीवी वैलेट्स के इंतिखाबाद में इस्तेमाल के तालूस एलक्शन कमिशनर से उहदेदारों से तबादल ख्याल किया है कहा गया है कि इलक्टरानिक वोटिंग मशीनों की कारकरदेगी की तफसिलात हासिल की जाएंगे इलक्शन कमिशनर ने तमाम सियासी जमातों के उमिदवारों से कहा है कि वो अपनी तफसिलात रवाना करें उन्होंने कहा कि उमिदवारों को उसूल के मताबि अखराजात अमाल में लाना चाहिए और रात दस बजे के बाद कोई तश्यरी महीम मनाजिम ना की जाए उन्होंने ये भी कहा कि रियासती सियासी जमातों को पुर अम इंतखाबात के इनिकाद के लिए ताउन करना चाहिए रीजनल न्यूज यूनिट डूर दर्शन यादगिरी चैनल हैदरबाद के लिए कैजवल अर्दू न्यूस प्रेजेंटर की दरखास्ते मतलूब है मावज़ा अधा किया जाएगा उमिदवारों के लिए जरूरी है कि मुसलिमा यूनिवर्सिटी से कमस कम डिग्री याफ्ता हो और इसकी अमर 21 से 40 साल के दर्म्यान हो उमिदवार को अर्दू हिंदी और अंग्रेजी जबान लिकने पढ़ने और बोलने और तर्जमा करने क सासा तलफस की सही अदाएगी में महरत हासिल हो उमिदवारों के लिए जरूरी है कि रियास्ती मरकजी और बेन अख्वामी सते की जरूरी मालूमात के अलावा आहिम सियासी व सखाफती और खेल से वाबस्ता खबरों और अफराद के नामों से भी वाखिफ हो ऐसे अपने दरखासे बायो डाटा और ताजा पोस्कार्ट साइस कलर फोटोग्राफ मुस्तनित तालिमी सदाखत नामे के अलावा पेशे वराना सालायत के हामिल सदाखत नामे के साथ 20 अपरिल 2021 तक आनलाइन उर्दोन्यूस डिडिके एटर जीमेल डाट काम पर दाखिल कर सकत है और आखिर में आएम खबरों के साथ ये खबर ना माईएं खत्म हताए शब्बाखेर कांग्रिस पार्टी को इक्तिदार सोबना मुल्क के लिए नुखसान दे वजिर्याजम मौदी का इद्दिया हिंदुस्तान पहले के नारे के तहट इंडिया हकूमत सरगर चौकिदार के तौपा मुल्क के अवाम के खिदमत करने वजिर्याजम का अजम मुल्क के इमलाक की हिफाज़त हकूमत का फर्ज नरिनमोदी का तासूर कांग्रिस उमिद्वार करीम नगर से पूनम प्रभाकर पिता पली से एच जंद शेकर के पच्चे नामजद्गी दाखिल निजाम बास से दो आज़ाद उमिद्वारों के पच्चे नामजद्गी दाखिल कांग्रिसी खायट डीके अरुना की अमिश्या से मुलाखाद बीजे पी में शमूलियत मरकज में फिर एक मरतबा मोधी हकुमत का दावा और पंजाम नाशनल बेंक के खर्ज़दार मुम्तास ताजी निरू मोधी गिरफतार लंदन पोलिस की जानिब से फर्स्ट मिनिस्टर कोर्ट में निरू मोधी की हाजरी जमानत ना मंजूर